Hello and welcome to Magnet Brains Hindi. मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट अनिल पाटीदार। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि Bihar board के अंतर्गत हम लोग पढ़ रहे थे कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत, जो हमारा विषय है भूगोल। और आपको पता भी है कि हमारी जो किताब है उसका नाम है हमारी दुनिया। तो हमारी दुनिया के अंतर्गत हम लोगों ने यूनिट नंबर टू शुरू किया है और आपको पता होगा कि यूनिट नंबर टू का नाम क्या है। तो यूनिट नंबर टू का नाम है भारतीय कृषि। भारतीय कृषि के अंतर्गत आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कुछ खास, और आज हम लोग बात करेंगे कृषि में होने वाले बदलाव की। तो कृषि क्षेत्र में क्या बदलाव हुए उनकी बात करते हैं। सबसे पहले मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूं कि कृषि में बदलाव का मतलब क्या है। कृषि में बदलाव का मतलब है कृषि कार्य की प्रणाली में बदलाव, यानी हरित क्रांति के बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे। कैसे भूमि से ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में उत्पादक उत्पादकता हासिल की जाए इसके बारे में पढ़ेंगे। और खेती के क्षेत्र में सुधार लाने के लिए सरकार ने कुछ विशेष चीज़ें बनाई है तो उसके बारे में भी यहाँ पर चर्चा करने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ आप सभी प्रकार के वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप देख सकते हैं। और आप चाहे तो हमारी वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर या फिर हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर भी इन सभी वीडियो का बिल्कुल आनंद उठा सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि कृषि क्षेत्र में क्या-क्या बदलाव हुए। सबसे पहली बात, कृषि क्षेत्र में सबसे ज़्यादा बदलाव जो हुए थे वो 1960s के दशक में हुए थे। 1960 के दशक में बहुत बड़ा बदलाव कृषि के समय आया था। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि जैसे ही देश आज़ाद हुआ था, हमारे देश में सबसे बड़ी समस्या गरीबी और बेरोजगारी थी। उसी के साथ साथ भूखमरी की समस्या भी देश में शुरुआत से ही हमारे साथ थी। लेकिन क्या हुआ कि एक समय ऐसा आया 1960s के समय पे क्या हुआ कि अकाल पड़ गया और सूखा पड़ गया था उस समय, जब लाल बहादुर शास्त्री भारत के प्रधानमंत्री थे। 1964 की बात कर रहा हूँ मैं दोस्तों, उन्नीस सौ चौंसठ की। तो हुआ यह कि देश में किसानों के साथ समस्या ये हो रही थी कि वो उगाए कैसे, जबकि प्रकृति उनका साथ नहीं दे रही थी, सिंचाई की सुविधाएं नहीं थी। धीरे धीरे फिर क्या हुआ कि हमारे देश की जो उनके बाद यानी लाल बहादुर शास्त्री के बाद आने वाली पहली महिला प्रधानमंत्री जिनका नाम था इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी जी ने देश में एक ऐसी क्रांति की शुरुआत की जिसका नाम था हरित क्रांति। इस क्रांति में उनका साथ देने के लिए जो है एम एस स्वामीनाथन नाम के कृषि वैज्ञानिक थे, जिन्होंने सबसे पहले भारत में इसकी शुरुआत की। और कृषि हरित क्रांति का, अब दोस्तों आपको पता है क्रांति का मतलब क्या होता है। अगर किसी भी चीज़ के पीछे क्रांति लिख दिया जाए तो इसका मतलब ये है कि पुरानी व्यवस्था को हटाकर नई व्यवस्था लाई जाती है या इतना बड़ा बदलाव ले आते हैं जो पहले कभी हुआ नहीं था। तो ऐसा पहली बार हुआ था कि भारत में एकदम से बहुत ज़्यादा मात्रा में उत्पादकता बढ़ी थी खाद्यान्न की, खासकर गेहूं और चावल की फसलों में ढाई गुना तक इजाफा हो गया था। तो आइए समझते हैं हरित क्रांति के बारे में और कुछ जानकारी जो है वो मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पर।
भारत में हरित क्रांति कब हुई अगर आपसे पूछा जाए तो आपका उत्तर होना चाहिए 1960 के दशक में। और अगर एग्जैक्टली आपसे कोई पूछे कि दशक में मत ना बता करके आप साल बताओ तो ये आपका जो साल है वो है उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सड़सठ। तो 1966-67 में हुआ था ये। 1966 1967 का दशक था जब भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी थी। इंदिरा गांधी जी के कार्यकाल में ही ये हरित क्रांति का जन्म हुआ और इसी से हमारे देश के जो खाद्यान्न जो उत्पादन है उसमें एक ड्रास्टिक चेंज आया, बहुत बड़ा बदलाव आया। 1960 के दशक में कृषि क्षेत्र में व्यापक बदलाव, व्यापक बदलाव मतलब बड़े परिवर्तन आए और इन्हीं बदल बदलाव के कारण इसे हरित क्रांति का नाम दिया गया। तो हरित क्रांति वैसी कुछ थी। इसके अंतर्गत परंपरागत कृषि के बदले वैज्ञानिक उपकरणों का इस्तेमाल किया गया, संकर बीजों का इस्तेमाल किया। संकर बीज मतलब होते हैं उच्च उन्नत क्वालिटी के बीज, ये उच्च बीज जिसको हम लोग एच why we sweets के नाम से भी जानते हैं, हाई यील्डेड वेराइटी स्वीट्स। मैं बताऊंगा इनके बारे में, हाई यील्डेड वेराइटी सीड्स के बारे में मैं बताऊंगा आपको। कीटनाशकों का उपयोग एवं सिंचाई की विभिन्न उन्नत तकनीकों का प्रयोग करना शुरू किया। तो बस यही हरित क्रांति थी। हरित क्रांति में हमने परंपरागत प्रकार की खेती को खत्म कर दिया था, मतलब उन एरिया में जहां हुई उसकी जगह पर वैज्ञानिक खेती को करना शुरू किया था। दुनिया में सबसे पहले मैक्सिको में इस क्रांति का आगाज हुआ था, मैक्सिको में। अगर दुनिया में आपसे पूछे कि बताओ जरा कि दुनिया में सबसे पहले हरित क्रांति की शुरुआत कहाँ हुई थी, तो दुनिया में सबसे पहले हरित क्रांति की शुरुआत मैक्सिको नाम के देश में हुई थी और वहां पर एक व्यक्ति थे जिनका नाम था Norman Borlaug. Norman Borlaug, Norman Borlaug नाम के एक वैज्ञानिक थे, कृषि वैज्ञानिक थे। इन्होंने सबसे पहले संकरित बीज उत्पन्न किया था, यानी गेहूं की गेहूं का क्रॉस क्रॉस कनेक्शन करवा करके एक ऐसी बीज उत्पन्न की थी जो जो कि विषम परिस्थितियों में भी उग सकती है, कम पानी में भी काम करेगी और ज़्यादा उत्पादकता देगी। और इन्हीं से इंस्पायर होकर, इन्हीं से प्रेरित होकर भारत के M S Swaminathan, M S Swaminathan, ये नाम नोट कर लेना दोस्तों, एम एस स्वामीनाथन ये भारतीय हरित क्रांति के जनक थे। नॉर्मन बोरलाग को दुनिया का हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, जबकि एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। और इन्होंने भी हमारे देश में गेहूं की और चावल की ब्रीड तैयार की, जिन बीजों को कहा गया H Y V seeds. H Y V seeds का मतलब होता है उन्नत बीज, उन्नत किस्म के बीजों का इस्तेमाल किया गया। अब किसानों को उन्नत बीजों का इस्तेमाल करना था, लेकिन भारत में यह क्रांति कुछ ही राज्यों तक सीमित थी, जैसे पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों को सबसे ज़्यादा फायदा हरित क्रांति का मिला। बाकी बहुत सारे ऐसे राज्य थे जिनको फायदा ये ज़्यादा मिल नहीं पाया। इसमें बीजों का इस्तेमाल तो हो रहा था, कीटनाशकों का इस्तेमाल होने लगा था, सिंचाई की नई नई पद्धति का इस्तेमाल हो रहा था और कृषि उपकरण और कृषि यंत्रों का इस्तेमाल भी हो रहा था।
कुल मिला के हरित क्रांति ने चौतरफा बदलाव किया और पुरानी कृषि पद्धति को पूरी तरह से बदल दिया। इसलिए भारतीय इतिहास में, खासकर कृषि के इतिहास में हरित क्रांति को सबसे महत्वपूर्ण जगह दी गई। तो आपको समझ में आ गया होगा कि कौन से दशक में हुआ, क्या हुआ था। और हमने भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए ऐसा किया था, मतलब हमारी सरकार ने भारत को खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बनने के लिए, ताकि कम से कम भारत को ये कहने को ना मिला कि भाई हम हम कृषि आधारित अर्थव्यवस्था होते हुए भी गेहूं बाहर से मंगवा रहे हैं। अगर आप कृषि आधारित अर्थव्यवस्था और बाहर से गेहूं मंगवा रहे हो तो फिर इसका मतलब आपके देश में कृषि की हालत सही नहीं है। और बस यही इंदिरा गांधी ने किया था कि कम से कम खाद्यान्न में तो हम लोग इतना उगा लें कि हमको किसी और देश की तरफ देखना भी ना पड़े। अच्छा, एक और चीज़ इसी हरित क्रांति से जुड़ी हुई है कि अगर आपको अपनी फसलें अच्छी करनी है या ज़्यादा उत्पादनता उत्पादकता लेनी है और चाहते हैं कि मिट्टी की उर्वरता बनी रहे, तो एक टर्म आती है जिसको बोलते हैं अंतर कृषि। अंतर कृषि का मतलब होता है एक ही फसल के साथ दूसरी फसलों को लगाना, मतलब एक साथ एक खेत में दो अलग अलग प्रकार की फसलों को लगाना क्या कहलाता है, अंतर कृषि कहलाता है। जैसे जैसे गेहूं के साथ सरसों की फसल बोना, जैसे आलू के साथ बकूली की फसल बोना, मूली और सरसों उपजाना, ये इससे क्या होता है, इससे पैदावार बढ़ती है। ये अलग अलग प्रकार की एक दूसरे को हेल्प करती हैं, इस वजह से यहाँ पर उत्पादकता जो है बढ़ सकती है। तो अगर आप अंतर कृषि भी करोगे तो भी खेतों की उत्पादकता कहीं ना कहीं बढ़ सकती है, मतलब उर्वरा शक्ति में कुछ इंक्रीमेंट होगा, या डायरेक्टली आपको समझ में आ जाएगा कि भाई प्रोडक्टिविटी पिछले साल से कुछ ज़्यादा ही हुई, इसलिए अंतर कृषि की, की जा सकती है। नेक्स्ट है वैज्ञानिक उपकरणों का उपयोग। वैज्ञानिक उपकरणों का उपयोग से मतलब है कि कृषि यंत्र का उपयोग किया जाए। ज़्यादातर खेती भारत में पहले मानव श्रम पर निर्भर थी, जिसमें हर एक चीज़ के लिए कहीं ना कहीं मानव श्रम की आवश्यकता पड़ती थी। धीरे धीरे इस मानव श्रम का इस्तेमाल कम होना शुरू हो गया और धीरे धीरे वैज्ञानिक खेती की ओर बढ़ना शुरू हुआ। जैसे जैसे किसानों की आय बढ़ती रही वैसे ही वो वैज्ञानिक यंत्रों की ओर आगे बढ़ते रहे। सबसे पहले पंजाब और हरियाणा जैसे राज्यों ने यह शुरुआत ये की थी। भारत के पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसानों ने सबसे पहले वैज्ञानिक कृषि उपकरणों का उपयोग शुरू किया। अब ये तीन ही राज्य क्यों बोले जा रहे हैं? क्योंकि दोस्तों सबसे पहले हरित क्रांति की शुरुआत भी यहीं से हुई थी और हरित क्रांति की वजह से इन राज्यों को काफी लाभ मिला किसानों को। <clears throat> सिंचाई के लिए डैम बनाकर नहर का जाल बिछाया गया, जिससे मानसून पर निर्भरता कम हो गई। क्योंकि हमने पढ़ा था बिहार की कृषि की विशेषता में भी पढ़ा था, मानसून पर अत्यधिक निर्भरता। तो मानसून की निर्भरता को कम करने के लिए सिंचाई के माध्यम से, सिंचाई सुविधा के माध्यम से, नहरों के माध्यम से पानी पहुंचाया जाए तो आप साल में कभी भी खेती कर सकते हैं। जैसे राजस्थान हमारे हमने देखा, राजस्थान राजस्थान राज्य तो आप जानते ही हैं, राजस्थान जैसे प्रदेश में भी इंदिरा गांधी नहर बनाकर धान की फसल लगाई जाने लगी। सोचो, राजस्थान जैसे राज्य जहां पर सबसे कम पानी होता है, राजस्थान जैसा राज्य जहां मरुस्थलीय एरिया, उसके बाद भी इंदिरा गांधी नहर बनाकर, एक बहुत बड़ी नहर है, भारत की सबसे बड़ी कैनाल बोलते हैं इंदिरा गांधी नहर, इस नहर के माध्यम से वहां पर धान तक उगाया गया। तो राजस्थान जैसे प्रदेश में भी इंदिरा गांधी नहर बनाकर धान की फसल लगाई जाने लगी। तो इसी को वैज्ञानिक खेती कहते हैं। वैज्ञानिक उपकरणों के माध्यम से, नई नई सिंचाई सुविधाओं के माध्यम से उत्पादकता में वृद्धि करना ही वैज्ञानिक कृषि कहलाएगा। नेक्स्ट है ऋण की उपलब्धता। कृषि क्षेत्र में बदलाव चल रहा है। हमने हरित क्रांति पढ़ा, वो कृषि क्षेत्र में बदलाव था। उसके अलावा हमने वैज्ञानिक कृषि को पढ़ा, वो कृषि क्षेत्र में बदलाव था। और ऋण की उपलब्धता जो हम लोग पढ़ रहे हैं, ये भी कृषि क्षेत्र में आने वाला बहुत बड़ा बदलाव था। क्योंकि आपको बताया है कि हर एक चीज़ में, चाहे आप खेती कर रहे हो, चाहे बिजनेस कर रहे हो, चाहे कोई भी चीज़ करोगे, तो सबसे पहले आपको कुछ इन्वेस्ट तो करना पड़ेगा। अच्छे वैरायटी के स्वीट्स खरीदने हैं, सीड्स खरीदने हैं, बीज खरीदने हैं, तो आपको सबसे पहले कुछ इन्वेस्टमेंट तो करना पड़ेगा, कुछ पैसा लगाना पड़ेगा। और किसानों को वही पैसा समय पर नहीं मिलता है। अगर उनको कुछ विशेष योजनाओं के माध्यम से, कुछ विशेष तरीके से ऋण की उपलब्धता करा दी जाए, लोन प्रोवाइड किया जाए, तो ऐसे में किसानों का जो है आय, उनको कहीं से लोन भी नहीं लेना पड़ेगा, साहूकारों से ब्याज पर पैसे भी नहीं उठाना पड़ेंगे, और किसान आसानी से ब्याज भी चुका सकता है, आसानी से लोन चुका सकता है और अपनी खेती को भी वो मजबूत कर सकता है। तो इसी को बोलते हैं ऋण की उपलब्धता से क्या फायदा हो सकता है। प्राकृतिक आपदाओं से रक्षा के लिए फसल का बीमा का प्रावधान। अगर मान लो प्राकृतिक आपदा, प्राकृतिक आपदा में बाढ़ आ सकता है, ओले गिरना हो सकता है, रोग आ सकता है। प्राकृतिक आपदाओं के चलते फसलों की रक्षा के लिए फसल बीमे का प्रावधान है। उसके अलावा कम ब्याज पर बैंक या स्वयं सहायता समूह के माध्यम से ऋण उपलब्ध कराया जाता है। बैंकों के माध्यम से या तो ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है। बहुत सारे लोग जानते होंगे केसीसी, किसान क्रेडिट कार्ड, ये एक योजना है जिससे बैंकों के द्वारा किसानों को ऋण मिलता है। और उसके अलावा अगर बैंक से नहीं तो स्वयं सहायता समूह से भी, स्वयं सहायता समूह इसको हम लोग बोलते हैं सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप, बहुत सारे लोग मिलकर के कुछ अपना पैसा लगाते हैं और उन लोग, वो लोग भी इसकी मदद कर सकते हैं। स्वयं सहायता समूह में भी एक तरह से आप एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। ग्रामीण बैंक, आजकल क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का भी जमाना है, बहुत सारे ग्रामीण बैंक आपने देखे होंगे। तो ग्रामीण क्षेत्रों में जो ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई, रूरल बैंक जो होते हैं नाबार्ड जिनको कंट्रोल करती हैं, तो जिनका नियंत्रण नाबार्ड के हाथ में होता है, ग्रामीण बैंक सब उसी में आते हैं। आरआरबी बोलते हैं उनको, रीजनल रूरल बैंक। सहकारी समितियां, कोऑपरेटिव सोसाइटी, जहां से केसीसी प्रोवाइड किया जाता है आपको। हालांकि केसीसी कोई भी बैंक दे सकती है, लेकिन ज़्यादातर केसीसी जो है वो सहकारी बैंक सबसे अच्छा जो है गांव-गांव तक फैला हुआ है।
किसान क्रेडिट कार्ड की सुविधा से किसान को वित्तीय मदद उपलब्ध कराई गई है। तो किसान को जब समय पे वित्तीय मदद उपलब्ध कराई जाएगी तो किसान क्या करेगा, अपनी आवश्यकता की पूर्ति कर लेगा और फसल अच्छी हो जाएगी। जब उसको कीटनाशक छिड़काव करना हो, उसको अगर कुछ उर्वरक डालने हो खेत में, तो उसके लिए उसको पैसे की जरूरत पड़ेगी। अगर वो पैसा उसको समय पे मिल जाए तो क्या होगा, फिर वो आसानी से वो जो है अपने खेती में इन्वेस्ट कर सकता है। और ये तो इकोनॉमी का रूल है दोस्तों, अर्थव्यवस्था का नियम है कि जितना ज़्यादा इन्वेस्ट करोगे उतना आपको अच्छी प्रोडक्टिविटी मिलने की चांसेस होते हैं। बिस्कोमान द्वारा खाद और बीज उपलब्ध कराने और सहकारी भूमि विकास बैंक की स्थापना से बिहार में कृषि कार्यों में बढ़ोतरी हुई। बिस्कोमान एक कंपनी जो खाद बीज उपलब्ध कराती है, उर्वरक उपलब्ध कराती है, अच्छे बीज उपलब्ध कराती है। उसके अलावा सहकारी भूमि विकास बैंक जो है उसकी स्थापना की गई, जिससे बिहार में कृषि कार्यों में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है। तो बिहार में कृषि कार्यों में काफ़ी बड़ा इजाफा हुआ है। साथ ही साथ बिहार के साथ ही हम लोग दूसरे राज्यों की भी बात कर सकते हैं। सारी चीज़ें दूसरे राज्यों में भी उपलब्ध हैं, केवल बिहार ही नहीं, सभी राज्यों में आजकल ये चल रहा है। सभी राज्यों की राज्य सरकारें और केंद्र सरकार मिलकर के कृषि में काफ़ी बदलाव ला रही है। एक और क्या होता है कि अगर आप पारंपरिक खेती भी कर रहे हो, देखिए पारंपरिक खेती में क्या होता है कि पुराने जो अपने पिछले साल जो चीज़ें बोई गई थी उससे जो फसल निकल के आई उसमें से कुछ बीजों को अपने अगले साल बोने के लिए रख देते हैं। लेकिन ये नहीं पता होता है कि कुछ बीज उग भी पाएंगे कि नहीं पाएंगे, कुछ बीज हो सकता है कि ऐसे ही ऐसे ही ख़राब हो जाए। तो एक विधि है जिससे पता कर सकते हैं कि कौन सा बीज उपजाऊ हो सकता है और कौन सा नहीं। उस विधि का नाम है श्री विधि तकनीक। यह तकनीक उत्तम बीजों के चयन की प्रक्रिया है। इससे क्या कर सकते हैं हम लोग, अच्छे बीजों के चयन कर सकते हैं। एक बहुत बड़ा टब लो आप, टब या कोई टंकी भी लग सकते छोटी वाली, उसमें पानी भर दो और पानी भरने के बाद उसमें जो बीज है उसको बीज को डाल दो। थोड़ी बहुत देर बाद आप देखोगे कि जो बीज उन्नत और सही बीज है, साफ बीज जो उग सकते हैं, वो पानी की तली में बैठ जाते हैं और जो खराब बीज होते हैं वो तैरते रहते हैं। खराब बीजों को आसानी से आप निकाल सकते हो और बचे हुए बीजों को आप इस्तेमाल कर सकते हो खेतों में छिड़क करके, मतलब खेतों में बुआई करके एक छोटे छोटे प्लांट तैयार कर सकते हो। उसके बाद वहाँ से उनको उखाड़ करके वापस जो है खेतों में रोपाई कर सकते हो। ये किया जा सकता है। ये एक उत्तम तरीका है एक उत्तम बीज को प्राप्त करने का। इसी को हम लोग बोलते हैं श्री विधि तकनीक। तो श्री विधि तकनीक में क्या होता है, इसमें सबसे पहले बड़े ड्रम जैसे बर्तन में पानी डालकर उसमें नमक डाला जाता है। अच्छा, नमक डालना बहुत ज़रूरी है। नमक डालने से क्या होता है, नमक डालने की वजह से पानी का घनत्व बढ़ जाता है और घनत्व बढ़ने की वजह से ही अच्छे बीज डूब जाते हैं, तो घनत्व बन जाता है और जो हल्के बीज होते हैं वो तैरना शुरू कर देते हैं। आपको पता है समुद्र का पानी का घनत्व हमारे पानी से ज़्यादा क्यों होता है? क्योंकि समुद्र में नमक होता है, इस वजह से NaCl होता है और उसी की वजह से उसकी लवणता भी बढ़ जाती है और घनत्व भी बढ़ जाता है। तो पानी का अगर घनत्व बनाना बढ़ाना है तो नमक डाल सकते हैं। नमक डालने के बाद ही आपको समझ में आएगा कि बीज डूब रहे हैं और कुछ बीज तैर रहे हैं।
इस पानी में आ, नमक डालने डाला जाता है ताकि पानी का घनत्व बढ़ जाए। इस पानी में धान के बीज डाल दिए जाते हैं और अच्छे बीज पानी की तली में बैठ जाते हैं और ऐसे ही बीजों को निकाल कर सुखा लिए जाते हैं। उनको सुखाना ज़रूरी है, सुखाओगे नहीं तो वो बीज वहीं पर जो है जड़ें अपनी छोड़ना शुरू कर देंगे। तो बीजों को उगने से पहले ही उनको सुखाना पड़ेगा। इन बीजों को खेती में छींट कर, खेतों में छींट कर पौधे तैयार किए जाते हैं और इन पौधों को उखाड़ कर पुनः एक पौधा अलग अलग रोपा जाता है। आपको बताना है कि रोपाई होती है धान की। धान को पहले एक छोटे खेत में तैयार किया जाता है, फिर वहाँ से उनको उखाड़ करके दूसरे बड़े खेत में अलग अलग दूर दूर पर रोपा जाता है। ये रोपाई की जाती है तो वैसा कर सकते हैं, लेकिन पहले पता तो हो कि बीज उगेगा कि नहीं उगेगा। ऐसे में कुछ जगह खाली खाली छूट जाती है अगर ख़राब बीज आ गए तो। तो ख़राब बीज को तय करने की एक तकनीक है, उसको बोलते हैं श्रीविधि तकनीक। ये कई पुराने, ये बहुत समय से चलता आ रहा है, ग्रामीण क्षेत्रों में भी इसका इस्तेमाल बहुत लोग करते हैं। मतलब पुराने जो क्षेत्र हो गए जहाँ जिनको, जहाँ पर खेती की सुविधा कम है या मतलब उपकरण की सुविधा नहीं है, उसके बाद भी इस विधि का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। इन पौधों को कम पानी व कम उर्वरक की आवश्यकता होती है, क्योंकि पानी हमने पहले ही उन्नत बीजों को इस्तेमाल किया है, ऐसे में उनको कम पानी और कम उर्वरक की आवश्यकता होती है, उसमें भी ये उग जाएंगे। तो श्रीविधि तकनीक का उपयोग करना चाहिए। इसके अलावा कुछ नए बदलाव आए हैं, खाद बीज कीटनाशक को लेकर उनको भी पढ़ लेते हैं। जैविक खाद के उपयोग पर भी बल दिया गया। देखिए कुछ आ, अगर हम लोग पंजाब की कंडीशन पढ़ेंगे ना तब आपको समझ में आएगा पंजाब सबसे आगे चल रहा है प्रोडक्शन में, बहुत ज़्यादा वहाँ पर गेहूँ और धान की खेती होती है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि वहाँ पर ज़्यादातर ज़्यादा कीटनाशक और खाद का उपयोग करने की वजह से वहाँ की भूमि की उर्वरा शक्ति कहीं ना कहीं नष्ट होती जा रही है। तो ये केमिकल जो चीज़ें होती हैं, जो उर्वरक और और कीटनाशक होते हैं, इनका उपयोग करना कहीं ना कहीं नुकसानदायक हो सकता है। लेकिन एक खाद है जिसको बोलते हैं जैविक खाद। जैविक खाद गोबर को, गोबर जो खाद होता है उसको भी बोल सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट को भी बोल सकते हैं, सड़े गले पत्तियाँ, उसको खाने वाने की सब्जियाँ वब्जियाँ जितनी भी होती है, इन सबसे बनाया जा सकता है। और ये खाद काफ़ी काम आता है, यहाँ तक कि गौमूत्र का इस्तेमाल भी उसमें किया जाता है। और इसी को हम लोग जैविक खाद बोलते हैं। और जैविक खाद का इस्तेमाल करोगे तो कहीं ना कहीं क्या होगा, अच्छी प्रोडक्टिविटी आएगी और उसमें टॉक्सिकेशन मतलब जहरीले पदार्थ बिल्कुल नहीं इन्वॉल्व होंगे। ऐसे में क्या होगा कि आपका जो खाना या आप जो भी सब्जी या फल जो भी खा रहे हो वह शुद्ध आपको मिलेगा और ये सही तकनीक है। मिट्टी की जांच के लिए सभी प्रखंडों में प्रयोगशाला स्थापित की गई है। तो बिहार में अगर आप देखेंगे तो हर एक प्रखंड मतलब होता है, जैसे ब्लॉक एरिया आपका जो होता है, तहसील का लेवल का एरिया जो होता है, उस एरिया पर हर जगह पर प्रयोगशाला, आप चाहे तो अपनी मिट्टी की जांच करवा सकते हैं कि मिट्टी में किस चीज़ की कमी है और आपको कौन सा खाद डालना चाहिए। जैव खाद बनाने के लिए केचुआ पालन का प्रशिक्षण किसानों को दिया जा रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जैव खाद का उपयोग करें। ऐसे में केचुए, वर्मी कंपोस्ट बोलते हैं इसको, केचुए का पालन से जो केचुआ क्या होता है, भूमि को शिथिल कर देता है पूरा और वो पूरा उसको बना देता है अच्छा, एक बहुत ही अच्छा खाद के रूप में बना देता है वो। तो ऐसे में वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसी को हम लोग बोलते हैं वर्मी कंपोस्ट।
ठीक है, वर्मी कंपोस्ट कहा जाता है, जिसे केचुआ पालन कहा बोलते हैं हम लोग। और ये प्रशिक्षण भी किसानों को दिया जाए ताकि किसान जो है वो महंगी महंगी दवाइयाँ और महंगे महंगे खाद की बजाय इस पर ध्यान दे तो शायद बहुत फ़ायदा हो सकता है। जैविक खाद एक्चुअल में होता क्या है, जैविक खाद को भी समझ लेते हैं। जीवों के अवशेष, खरपतवार, गोबर, पत्तियां, छिलकों को सड़ाकर बनाया जाता है। बहुत सारी चीज़ों को बनाया बनाया जाता है। जैसे आप घर से डेली आप कचरा फेंकते हैं, खाने के बाद जो बचता है एक्चुअल में अगर उसको व्यवस्थित किया जाए, उसमें पॉलीथीन वगैरह निकाल दी जाए तो वो सबसे अच्छा खा, खाद का रूप करेगा, वो खाद बन जाएगा। वो भी खाद होता है जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जैविक खाद में ही आएगा वो। तो ऐसा कुछ बदलाव भी कृषि में किया जा सकता है। तो हमने कृषि के बहुत महत्वपूर्ण बदलाव के बारे में चर्चा की। एक बार फिर से मैं आपको बता दूं एक एक करके, कृषि के कुछ बदलाव में सबसे पहला जो सबसे महत्वपूर्ण बदलाव था वो था हरित क्रांति। इसके अलावा वैज्ञानिक उपकरणों का उपयोग, ये भी एक बदलाव हुआ। ऋण की उपलब्धता से संबंधित बात हमने की कि बहुत सारी चीज़ें उपलब्ध कराई है सरकार ने जिससे ऋण मिल जाता है। एक उन्नत बीजों को पहचानने की तकनीक जिसका नाम है श्री विधि तकनीक। नए कृषि बदलाव आए जिसमें वर्मी कंपोस्ट का उपयोग किया जाना, जैविक खाद का उपयोग किया जाना, ये सारी चीज़ें हमने इसमें पढ़ी हैं। दोस्तों अगर आपको आपके Bihar board के वीडियो यूट्यूब पर सीक्वेंस में नहीं मिल रहे तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम लाए आपके लिए दूसरा विकल्प जिसका नाम है मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम। आप चाहे तो हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। जैसे ही आप गूगल पर magnet brains डॉट कॉम डालोगे आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी, और जैसे आप वेबसाइट के अंदर घुसोगे आपको सबसे पहले दिखाई देगा India's number one hundred percent free online educational platform. दोस्तों ये हंड्रेड परसेंट फ्री है। यूट्यूब पर भी आपको वीडियो फ्री मिलेंगे तो वेबसाइट पर भी आपको यूट्यूब अब वीडियो जो है फ्री मिलेंगे। बस वेबसाइट पे आपको यह फ़ायदा होगा कि आपको सीक्वेंस में वीडियो मिल जाएंगे और वीडियो के बीच में एड वेड जैसा कोई आपको डिस्टर्बेंस होगा वो भी नहीं आएगा। तो एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज की अगर बात करें, अब इसमें आप जाओगे तो चौथे नंबर पर आपको Bihar board दिखाई देगा। अब आपको अपना Bihar board को सिलेक्ट करना है और अपनी क्लास सिलेक्ट कर लेना है, class 8। जैसे आप class 8 सिलेक्ट करोगे आपके सामने आपके कक्षा 8वीं के टीचर के लिस्ट उनके सब्जेक्ट के साथ में आ जाएगी। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर वॉच नाउ का ऑप्शन है, वॉच नाउ पर क्लिक करें। जैसे आप वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे उसके साथ ही आप पहुंच जाएंगे आ, लिस्ट में, जो आपको पढ़ना है वो लिस्ट आपको मिल जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल वॉच नाउ हमने किया है और भूगोल की लिस्ट मिल गई हमको, पाठ्यक्रम परिचय इकाई एक, इकाई एक इसमें आ चुका है और भी इकाइयाँ डल चुकी है। जैसे आप देखोगे अभी जाकर के तो आपको और भी इकाइयाँ इसमें मिल जाएंगी। इकाई एक, इकाई एक, क ख ग, ये सारी मिलना शुरू हो जाएगी आपको। और ये लेक्चर पे जैसे आप क्लिक करोगे आपका लेक्चर हो जाता है शुरू और आप आसानी से अपना लेक्चर देख सकते हैं। बहुत सिंपल सी तरीका है। इससे आप अपने नोट्स बनाएं और अपने दोस्तों को जरूर बताएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये फ्री एजुकेशन मिल पाए। दोस्तों मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो सभी प्रकार के वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है, कक्षा 8वीं से लेकर 12वीं तक ऑनलाइन माध्यम से। दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो बहुत अच्छे लग रहे हैं तो कृपया कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर बताएं और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.